नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है डॉक्तर मीलम शर्मा. इस वीडियो में हम दिसकस करेंगे कि निउरोटेक PG टैबलेट का उप्योग किन कंडिशन्स में किया जाता है? निउरोटेक PG टैबलेट को कैसे लेना चाहिए? और निउरोटेक PG टैबलेट की वज़े से क्या साइड इफेक्स हो सकते हैं? और यह भी डिसकस करेंगे कि निउरोटेक PG टैबलेट को लेते समय क्या-क्या सावधानिया रखनी चाहिए? Neurotech PG एक ब्रैंड नेम है Neurotech PG टैबलेट के अंदर दो दवाओं का कॉंबिनेशन होता है Neurotech PG टैबलेट के अंदर सॉल्ट कमपोजिशन प्रेगाबेलिन 75 mg और मिथाई कोबालामिन 1500 माइक्रोग्राम होता है Neurotech PG टैबलेट का उप्योग Neuropathic दर्द को ठीक करने के लिए किया जाता है Neuropathic दर्द का मतलब होता है नसो का दर्द Neuropathic दर्द होने पर बहुत तेज दर्द होना जलन होना शूय चुगने जैसी समवेदना होना हातों वपैरों का सुन्ञ पर जाना मासपेशियों में कमजोरी होना और बिजली के करंट की तरह जटके के साथ दर्ध होना आदी लक्षन नियूरोपैथिक दर्ध होने पर हो सकते हैं। डाइबिटीज होने पर, शराब का अधिक सेवन करने पर, शरीर में विटामिन B12 की कमी होने पर, शरीर में कमजोरी होने पर, शरीर में खून की कमी होने पर और रीड की हड़ी से संबंधित कोई समस्या होने पर नियूरोपैथिक दर्ध होने का जोखिम अधिक हो जाता है। इसके अलावा फाइब्रोमायल्जिया होने पर भी नियूरोटेक टीजी टैबलेट का उप्योग किया जाता है। फाइब्रोमायल्जिया होने पर पुरे शरीर में दर्ध होने लग जाता है। और शरीर में ठकान रहने की समस्या हो सकती है। इसके अलावा Neurotech PG Tablet मिर्गी और दोरों को भी कंट्रोल करने में मदद करती हैं, जिन व्यक्तियों को मिर्गी या दोरे आते हैं, ऐसे व्यक्तियों को भी डॉक्तर अन्य दवाओं के साथ Neurotech PG Tablet को लेने की सला दे सकते हैं. साइड इफेक्स की बात करें तो वैसे तो ज्यादातर व्यक्तियों में Neurotech PG Tablet की वज़े से कोई साइड इफेक्स नहीं होते हैं, लेकिन कुछ पसेंट व्यक्तियों में Neurotech PG Tablet की वज़े से कुछ साइड इफेक्स हो सकते हैं, जैसे वजन का बढ़ना, नींद अधिक आना, सिर्दर्ध होना, सिर्चक्राना, कब्ज होना, मुं में सुखापन होना, ध्यान लगाने में परेशानी होना, शरीर में प्लेटलेट काउंट कम होना, हाथों वपैरों में सूजन होना, आखों से धुंधना दिखाई देना, पस से लेना recommend होता है. Neurotech PG tablet को शाम के समय खाना से के ले कर 24 घंटे तक रहता है। आम तौर पर 18 साल से अधिक उम्र के ज्यादातर व्यक्तियों को डॉक्टर नियोरोटेक PG टैबलेट को दिन में एक ही बार और शाम के समय खाना खाने के बाद लेने की सलाह देते हैं। नियूरोटेक PG टैबलेट को डॉक्टर डोज सप्ता से लेकर आज सप्ता तक लगातार लेने की सला दे सकते हैं। नियूरोटेक PG टैबलेट की डोज उम्र, शरीर के वजन और बीमारी की गंभीरता के आधार पर कुछ व्यक्तियों में इससे अलग भी हो सकती है। इसलिए आपको नियूरोटेक PG टैबलेट को आपके डॉक्टर द्वारा बताई गई डोज में ही लेना चाहिए। दोस्तों अगर आपको वीडियो पसंद आ रहा है, तो कृप्या वीडियो को लाइक करना वचैनल को सब्सक्राइब करना न भूले। अब हम डिसकस करेंगे कि नियूरोटेक PG टैबलेट को लेते समय क्या-क्या सावधानिया रखनी चाहिए। लगातार बारा सब्ता से अधिक नियूरोटेक PG टैबलेट का सेवन करना रेक्मेंडेड नहीं है। इसलिए डॉक्टर की सला के बिना NeuroTek PG टैबलेट को 12 सब्ता से अधिक नहीं लेना चाहिए, NeuroTek PG टैबलेट को लेने के बाद जाइविंग और ऐसी मशीनों पर काम नहीं करना चाहिए, जिन पर काम करने के लिए अधिक मानसिक सतरकता की आवशकता होती है, क्योंकि Neurotech PG Tablet को लेने के बाद नींद अधिक आ सकती है इसलिए Neurotech PG Tablet के साथ शराप का सेवन नहीं करना चाहिए प्रेगनेंट महिलाओं और स्तनपान करा रही महिलाओं के लिए Neurotech PG Tablet का सेवन करना सुरक्षत वर रेक्मेंडेड नहीं है Neurotech PG Tablet मा के गर्ब में पल रहे बच्चे को नुकसान पहुँचा सकती है और स्तनपान करा रही महिलाओं में Neurotech PG Tablet मा के दूद के जरीए बच्चे तक पहुँच सकती है और दूद पीने वाले बच्चे में साइड इफेक्ट्स पैदा कर सकती है इसलिए प्रेगनेंट महिलाओं और स्तनपान करा रही महिलाओं को Neurotech PG Tablet को डॉक्टर की सलाह के बिना नहीं लेना चाहिए वीडियो को देखने के लिए आपका धन्यवाद अगर आपको वीडियो पसंद आया तो प्लीज वीडियो को लाइक कर देना चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और अगर आपका Neurotech PG Tablet से संबंधित कोई प्रश्न है तो आप कमेंट करके पुछ सकते हैं